कॉंग्रिस आजानी सुमवार एक अप्रेल को तेलंगाना के प्रत्याशियों का एलान कर सकती है। कॉंग्रिस मुख्याले में केंद्रिच चुनाफ समीती की बैठक हुई। आपको बता दे इस बैठक में कॉंग्रिस अध्यक्ष मल्लिकार जुन खडगे, इसके पहले 29 मार्श को कॉंग्रिस ने नौविलिस का एलान किया था। इसमें राजस्थान के दो कैंडिडेट्स के नाम बदल गए और करनाटक से तीन उमिद्वारों का नाम घोशुद किया गया था। कॉंग्रिस के आठवे रिस में चार राजस्थान के नामों का एलान किया गया था। उत्तरप्रदेश के महराजगन से सुप्रिया श्रीनेद का टिकेट काटा गया था। वही 2019 में उन्होंने यहां से जुनाव लड़ा था पर हार गई थी। इस साल कॉंग्रिस ने सीट से विरेंद्र चौदरी को उता रहा है फिलहाल सामने नहीं आया है कि पार्टी ने श्रीनेद को टिकेट क्यों नहीं दिया। इसे कंगना रेनाट पर विवावदित पोस्ट करने की कॉंट्रवर्सी से जोड कर देखा जा रहा है।